हेलो एवरीवन, इस वीडियो में मैं पटना के इम्तिहान इंस्टीट्यूट के टेस्ट फोर के क्वेश्चन नंबर सिक्सटी से लेकर के वन हंड्रेड फोर्टी तक इंग्लिश मीडियम के क्वेश्चंस को डिस्कस करने जा रहा हूं। ये सारे क्वेश्चंस आने वाले BPSC 68th preliminary examination में आप सबको सफल बनाने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेंगे। आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और यदि इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। Question number sixty, choose the incorrect match from the following. Bhim dam wildlife sanctuary situated in Munger, ये सही है। Nagi dam bird sanctuary Begusarai में है, ये गलत है। नागी डैम बर्ड सेंचुरी जो है बेगूसराय में नहीं है, जमुई में है, जमुई डिस्ट्रिक्ट में है। और बेगूसराय में क्या है? बेगूसराय में है Kanwar lake bird sanctuary. So ये स्टेटमेंट जो है रॉन्ग है। गौतम बुद्धा बर्ड सेंचुरी गया में है, ये सही है। उदयपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वेस्ट चंपारण में है, ये भी सही है। गलत कौन सा है? बी है। राइट ऑप्शन जो होगा बी होगा। Next question, what is the female literacy rate in Bihar as per 2011 census report? तो बिहार में फीमेल लिटरेसी रेट 51.5% है और मेल लिटरेसी रेट 71.2% है। ये मेल का लिटरेसी रेट है और ये फीमेल का लिटरेसी रेट है। राइट ऑप्शन बी होगा। Next question, the National Disaster Management Authority is an apex body for disaster management, who is its president? तो नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के प्रेसिडेंट यानी चेयरमैन प्राइम मिनिस्टर होते हैं। राइट ऑप्शन सी होगा। उसी तरीका से स्टेट डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के चेयरमैन सीएम होते हैं और डिस्ट्रिक्ट डिजास्टर मैनेजमेंट मैनेजमेंट अथॉरिटी के चेयरमैन डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर होते हैं। Next question, who among the following is known by the nick name of Ruhr of India? तो रूर जो है जर्मनी का एक ऐसा रीजन है जहाँ जो मिनरल्स के लिए, कोल के लिए ज़्यादा फेमस है। उसी तरीक़ा से इंडिया में जो आ, ये छोटा नागपुर का जो प्लेटू है ये मिनरल्स के लिए, कोल्स के लिए फेमस है। सो राइट ऑप्शन यहाँ पे सी होगा। Next question, consider the following statements regarding the Indus river system. Its origin is near Mansarovar lake in Tibet, ये सही है statement. It enters India near Demchok in Demchok in Jammu and Kashmir, ये भी सही है। It flows through Ladakh and Gilgit, ये भी सही है। This river joins the Arabian Sea in the east of Lahore, नहीं ईस्ट ऑफ लाहौर नहीं, ईस्ट ऑफ कराची ज्वाइन करती है, कराची के ईस्ट में ये ज्वाइन करती है अरबियन सी को। राइट ऑप्शन इसमें से वन टू थ्री सी होगा।
Next question, the vegetation found in area receiving annual rainfall from 70 centimetre to 100 centimetre. तो ड्राई डेसिडुअस वेजिटेशन पाया जाता है जहाँ पर इतना रेनफॉल होता है 70 centimetre to 100 centimetre. Right option D होगा। कौन कौन से स्टेट में ये पाया जाता है इस तरह का वेजिटेशन? यूपी में पाया जाता है, आंध्र प्रदेश में पाया जाता है, तेलंगाना, कर्नाटका, बिहार, झारखंड, तमिलनाडु, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र वगैरह में पाया जाता है। और इस तरह के वेजिटेशन में कौन कौन से ट्रीज पाए जाते हैं, किस तरह के ट्रीज पाए जाते हैं? मैंगो, पीपल, तेंदू, बेल, खैर एक्सेट्रा, ये सारी चीज़ें पाई जा, इस तरह के ट्रीज पाए जाते हैं वहाँ पे mainly. Next question, truck farming is related to which of the following fields. Truck farming जो है, ट्रक फार्मिंग में विशेष प्रकार के ट्रक का यूज किया जाता है वेजिटेबल कल्टीवेशन के लिए, फ्लावर कल्टीवेशन के लिए एंड फ्रूट्स के कल्टीवेशन के लिए। राइट ऑप्शन डी होगा। Next question, which pair of mineral and major producing states is not correctly matched. Asbestos का मेजर प्रोड्यूसर जो है राजस्थान है, ये सही है। पायराइट्स का मेजर प्रोड्यूसर बिहार है, या यूँ कह सकते हैं कि ओनली प्रोड्यूसर जो है बिहार है, तो ये सही है, सॉरी ये सही है। आ, निकिल का मेजर प्रोड्यूसर उड़ीसा है, ये भी सही है। लेकिन सल्फर का मेजर प्रोड्यूसर उड़ीसा नहीं है, सल्फर का मेजर प्रोड्यूसर जो है वो हरियाणा है, हरियाणा, तो ये गलत है, राइट ऑप्शन सी होगा। Next question, India's first nuclear power plant was established in which state of India. तो सबसे पहला न्यूक्लियर पावर प्लांट मुंबई के नियर निकट तारापुर में 1969 में इस्टेब्लिश किया गया था, महाराष्ट्र में, राइट ऑप्शन बी होगा। Next question, what is the combined population percentage of scheduled caste and scheduled tribes of India. तो इंडिया में एससी का पॉपुलेशन जो है, एससी का वो है 16.6% और एसटी का 8.6%। दोनों को ऐड कर दीजिए, एसटी का 8.6% है, दोनों को ऐड कीजिए तो 6 और 6 12 हो जाएगा, 1 आएगा, 8 और 6 14 और 1 15 हो गया, two, twenty five point two percent, twenty five point two percent, right option B होगा। Next question, which of the following is not an advantage of drip irrigation. तो वाटर की सेविंग होती है ड्रिप इरिगेशन के थ्रू, ये सही है। एनर्जी सेविंग भी होती है ड्रिप इरिगेशन के थ्रू, ये भी सही है। फर्टिलाइजर की सेविंग होती है, ये भी सही है। लेकिन सॉइल इरोजन नहीं हो पाता है, सॉइल इरोजन कैसे होगा ड्रिप इरिगेशन में, तो ये रॉन्ग स्टेटमेंट है, राइट ऑप्शन बी होगा। Next question, the Jura mountains determine the boundary line between which two countries. तो ये स्विट्जरलैंड एंड फ्रांस के बाउंड्री को डिटरमाइन करता है, Switzerland and France, right option C होगा। और फ्रांस एंड स्पेन के बीच में जो माउंटेन है वो है पिरिजीत माउंटेन।
Next question, in which country is the famous lake Maracaibo oil field located? तो मोरकाइबो ऑयल फील्ड जो है वो साउथ अमेरिकन कंट्री वेनेजुएला में है। राइट ऑप्शन सी है। Next question, the condition of population explosion is related to which stage, stage of demographic transition? तो सेकेंड स्टेज से रिलेटेड है। सेकेंड स्टेज में क्या होता है कि बर्थ रेट हाई होता है मोर्टेलिटी रेट से, that's why इस केस में पॉपुलेशन का ग्रोथ रेट काफ़ी फास्ट रहता है, जिससे पॉपुलेशन एक्सप्लोजन होता है। राइट ऑप्शन बी होगा। Next question, which of the following pair is not correctly matched? Volga river Valdai hills से, वल्दाई हिल्स से ओरिजिनेट होती है, ये सही है। राइन रिवर आल्प्स माउंटेन से ओरिजिनेट होती है, ये भी सही है। तीबर रिवर, टाइबर रिवर जो है, तीबर रिवर माउंटेन फुमियालो, फुमियालो से ओरिजिनेट होती है। ये कहाँ पे है? ये इटली में है, इटली में है। और ये वाल्दे हिल्स कहाँ पे है? रसिया में है। और ये तो यूरोप में है ही। नाइपर रिवर जो है पिरेनियन माउंटेन से ओरिजिनेट नहीं होती है, ये कहाँ से ओरिजिनेट होती है? वाल्दाई हिल्स से ओरिजिनेट होती है, रसिया के वाल्दाई हिल्स से ओरिजिनेट होती है, तो ये गलत है। राइट ऑप्शन यही होगा D. Next question, which one is not included in the grassland effects of biodiversity? तो बायोडाइवर्सिटी के लॉस से इसमें से कौन सा इफेक्ट नहीं होता है? तो डिस्ट्रक्शन ऑफ हैबिटेट्स, हैबिटेट्स का डिस्ट्रक्शन होता है, ये सही है। इंट्रोडक्शन ऑफ फॉरेन स्पीसीज, बिल्कुल एक जगह से किसी का हैबिटेट यदि का डिस्ट्रक्शन हो गया तो दूसरे हैबिटेट में ये इंटर करेगी, यानी फॉरेन स्पीसीज आएंगी, फॉरेन स्पीसीज का इंट्रोडक्शन होगा, तो ये भी सही है। पॉल्यूशन, जब डाइवर्सिटी का लॉस हो जाएगा, जैसे प्लांट में जो डाइवर्सिटी है उसका लॉस हो जाएगा, ऑटोट्रॉप्स के के बीच में जो डाइवर्सिटी है उनका यदि लॉस हो जाता है तो पॉल्यूशन तो होगा ही, तो ये भी सही है। फूड सिक्योरिटी, फूड सिक्योरिटी पे इफेक्ट तो पड़ेगा निश्चित रूप से, यदि बायोडाइवर्सिटी का लॉस होता है तो फूड सिक्योरिटी पे इफेक्ट पड़ेगा। जितने भी एनिमल्स हैं उनके उनके बीच की डाइवर्सिटी यदि खत्म हो जाती है तो भी फूड पे, फूड सिक्योरिटी पे इफेक्ट पड़ेगा। जो प्लांट्स के किंगडम है उनकी डाइवर्सिटीज खत्म हो जाती है तो, तो भी फूड सिक्योरिटी पे इफेक्ट पड़ेगा। तो ये सभी सही, सभी का, सभी पर जो है डाइवर्सिटी लॉस का इफेक्ट पड़ेगा। सो इसमें से राइट ऑप्शन ई हो जाएगा, which one is not included in grassland effects of biodiversity, तो नन ऑफ the above होगा। Next question, which colour of light has the lowest rate of photosynthesis? Lowest rate of photosynthesis, तो देखिए रेट ऑफ फोटोसिंथेसिस इस बात पे डिपेंड करता है कि फोटोसिंथेसिस में जो पार्टिसिपेट करने वाले जो क्लोरोफिल पिगमेंट है उनको कौन सा कलर ज़्यादा एक्साइट करता है या कम एक्साइट करता है, इस बात पे फोटोसिंथेसिस का रेट, रेट डिपेंड करेगा। तो यदि हम विबजियोर की बात करें, विबजियोर में, विबजियोर, विबजियोर में रेड कलर जो है वो क्लोरोफिल पिगमेंट को ज़्यादा एक्साइट करता है और वायलेट कलर क्लोरोफिल पिगमेंट को कम एक्साइट करता है। तो फोटोसिंथेसिस का रेट रेड कलर के प्रेजेंस में ज़्यादा रहता है और वायलेट कलर के प्रेजेंस में कम रहता है, मिनिमम रहता है। सो वायलेट कलर यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा C. Next question, correctly match list one and list two, vitamins and sources. Vitamin A का सोर्स, विटामिन ए का केमिकल नाम है रेटिनॉल। आ, इसका सोर्स जो है येलो जो फ्रूट्स होते हैं, येलो कलर्स के जो भी फ्रूट्स होते हैं इसमें पाया जाता है। जैसे येलो कलर में कौन सा आ जाएगा, गाजर आ जाएगा, उसके अलावा पपैया आ जाएगा, पपीता आ जाएगा, इन सब में पाया जाता है। तो ए का थ्री हो जाएगा। Vitamin B one, vitamin B one का केमिकल नाम है थायमीन और ये ड्राई चिली में पाया जाता है। इसके अलावा मीट वगैरह में भी पाया जाता है, मीट वगैरह में भी ये पाया जाता है, पोटैटो हो गया, गोभी हो गया, उन सब में भी ये पाया जाता है। और इसकी डिफिशियंसी से कौन सा रोग होता है? विटामिन ए की डिफिशियंसी से नाइट ब्लाइंडनेस यानी रतौंधी रोग होता है। और विटामिन बी वन की डिफिशियंसी से कौन सा रोग? बेरी बेरी नाम का रोग होता है और डिजीज होता है बेरी बेरी नाम का। और vitamin B six, vitamin B six को पायराडॉक्सिन कहा जाता है, उसका केमिकल नाम पायराडॉक्सिन है। और ये जो है ये मीट में पाया जाता है, मटन वगैरह में ये ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है। तो विटामिन बी सिक्स हो गया। इसकी डिफिशियंसी से कौन सा, कौन सा डिजीज होता है? इसकी डिफिशियंसी से आपको कन्फ्यूजन क्रिएट होगा, डिप्रेशन आ जाएगा, डर्मेटाइसिस होगा, चेलोसिस होगा, ये सारी चीज़ें आती है। तो ये पाया कहाँ जाएगा? मीट वगैरह में पाया जाता है, तो सी का वन हो जाएगा। अब विटामिन सी जिसका केमिकल नाम एस्कॉर्बिक एसिड है, ये सिट्रस फ्रूट में पाया जाता है, खट्टे फलों में पाया जाता है, जैसे लेमन हो गया, तो सिट्रस फ्रूट डी का टू हो जाएगा। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन सही आ रहा है? ऑप्शन जो हो जाएगा इसमें ए का थ्री, बी का फोर, सी का वन एंड डी का टू, राइट ऑप्शन ए होगा। Next question, what is the weight of pituitary gland approximately? तो पिट्यूटरी ग्लैंड का वेट अप्रॉक्सीमेटली 0.6 ग्राम होता है, राइट ऑप्शन सी होगा। ये ब्रेन के बेस पे हाइपोथैलेमस के नीचे लोकेटेड रहता है और ये मटर के शेप का, मटर के साइज का होता है। इसका वजन 0.6 ग्राम के अराउंड रहता है। इसको मास्टर ग्लैंड भी कहा जाता है। मास्टर ग्लैंड इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये ग्रोथ, बीपी यानी blood pressure, energy management, function of sex organs, इनको कंट्रोल करता है। Next question, identify the mismatch pair from the following. Mumps यानी इसको गलसुआ कहा जाता है। गलसुआ गाल के नीचे यहाँ पे फूल जाता है, ये किसकी वजह से होता है? ये वायरस से तो नहीं होता है। हाँ, वायरस से ही होता है। क्या नाम है इसका? आ, इसका नाम है पैरामाइक्सोवायरस। पैरामाइक्सोवायरस उसके, उससे ये मम्स नाम का जो डिजीज है ये होता है। लेप्रोसी, लेप्रोसी किससे होता है? लेप्रोसी वायरल इन्फेक्शन नहीं है, ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन है। लेप्रोसी, लेप्रोसी जो है माइकोबैक्टीरियम लेप्री नाम के बैक्टीरिया से होता है ये लेप्रोसी, तो ये रॉन्ग है। प्लेग, प्लेग जो है एर्सिनिया नामक, एर्सिनिया पेप्टिस नामक एक बैक्टीरिया से होता है, तो ये बैक्टीरियल डिजीज है, ये सही है। एथलीट्स फुट, एथलीट्स फुट जो है डर्मो, डर्माटो, डर्मेटोफाइट्स, डर्मेटोफाइट्स नामक एक फंगस से होता है। एथलीट्स फुट्स डिजीज डर्मेटोफाइट्स नामक एक फंगस से होता है, तो ये सही है। इसमें से रॉन्ग कौन सा है? लेप्रोसी वायरल डिजीज नहीं है, बैक्टीरियल डिजीज है, राइट ऑप्शन बी होगा। Next question, which one of the following is not a true fruit. तो ट्रू फ्रूट क्या होते हैं? ट्रू फ्रूट वैसे फ्रूट को कहा जाता है जो फ्लावर के ओनली ओवरी पार्ट से डेवलप होते हैं। इसमें से आ जाते हैं mango, tomato, bananas, guava, guava, mango, strawberry, ये सब आ जाते हैं। तो इसमें से जैक फ्रूट जो है ये ट्रू फ्रूट नहीं है, राइट ऑप्शन यहाँ पे डी हो जाएगा। Next question, little leaf disease in mango and brinjal is caused by deficiency of zinc, Z N की डिफिशियंसी से, राइट ऑप्शन बी होगा। Next question, which of the following elements is not helpful in formation of RBC. RBC के फॉर्मेशन में कौन सा हेल्पफुल नहीं है? तो प्रोटीन तो है, प्रोटीन चाहिए, आयरन भी चाहिए, फॉलिक एसिड भी चाहिए, ये तीनों चाहिए आरबीसी के फॉर्मेशन के लिए, सॉल्ट नहीं चाहिए। तो not helpful in the formation of RBC, salt हो जाएगा, right option C. Next question, deficiency of which of the following vitamin causes a disease called anaemia. Anaemia disease जो है विटामिन बी ट्वेल्व की डिफिशियंसी से होता है, बी ट्वेल्व की डिफिशियंसी से, और विटामिन बी ट्वेल्व का केमिकल नाम साइनोकोबालामिन है। साइनोकोबालामिन, कोबाल्ट इसमें आ रहा है, इसमें कोबाल्ट नाम का एलिमेंट पाया जाता है, कोबाल्ट नाम का मेटल पाया जाता है। तो साइनाकोबालामिन के, साइनोकोबालामिन यानी विटामिन बी ट्वेल्व के डिफिशियंसी से इनेमिया होता है, खून की कमी होती है, आरबीसी की कमी होती है। राइट ऑप्शन यहाँ पे बी होगा। थायमीन क्या है? थायमीन जो है विटामिन बी वन है, बी वन, अब बी वन की डिफिशियंसी से बेरी बेरी नाम का डिजीज होता है। और कैल्सीफेरोल क्या है? कैल्सीफेरोल जो है विटामिन डी का केमिकल नाम है, विटामिन डी, विटामिन डी का। विटामिन डी के डिफिशियंसी से क्या, कौन से डिजीज होता है? बच्चों में रिकेट्स नाम का डिजीज होता है और बड़ों में ऑस्टोमलेशिया नाम का डिजीज होता है विटामिन डी की डिफिशियंसी से। विटामिन डी का सिंथेसिस सोलर रेडिएशन के प्रेजेंस में हमारे बॉडी में होता है। टोकोफिरॉल, टोकोफिरॉल जो है विटामिन ई का केमिकल नाम है, ये ड्राई फ्रूट्स वगैरह में पाया जाता है और भी इसके सोर्सेस है, लेकिन ड्राई फ्रूट में ये पाया जाता है। इसकी डिफिशियंसी से हमारे बाल झड़ने लगते हैं।
फर्टिलिटी प्रॉब्लम आ जाता है, स्किन ड्राई हो जाता है, फर्टिलिटी प्रॉब्लम यानी नपुंसकता से रिलेटेड प्रॉब्लम शुरू हो जाते हैं, टोकोफेरॉल यानी विटामिन ई की कमी से। Next question, where is the fat stored in the body of crocodile. तो क्रोकोडाइल के बॉडी में फैट उसके टेल में स्टोर्ड रहता है, जब फूड उसके लिए अवेलेबल नहीं रहता है तो वो उस फैट का यूज करता है। राइट ऑप्शन डी होगा। Next question, what is the amount of water in plasma. तो हमारे ब्लड में, हमारे ब्लड का सिक्सटी परसेंट पार्ट जो है वो प्लाज्मा होता है और प्लाज्मा का नाइन्टी परसेंट भाग जो होता है, नाइन्टी परसेंट पार्ट वो वाटर होता है, वाटर। अब बाकी क्या क्या चीज़ें होती है इसमें, बाकी जो होता है जैसे प्रोटीन वगैरह हो जाता है इसमें, जैसे सेवन परसेंट इसमें प्रोटीन होता है, सेवन परसेंट प्रोटीन हो गया। उसके बाद में आपको ज़ीरो पॉइंट नाइन परसेंट सॉल्ट हो गया and zero point one percent glucose हो गया। ग्लूकोज, ये सॉल्ट और ये protein, seven percent protein. So right option इसमें कौन सा हो जाएगा, डी हो जाएगा। नाइन्टी परसेंट वाटर होता है प्लाज्मा में। Next question, the hormone release from which gland is also known as fight and flight hormone. तो देखिए एक ग्लैंड है एड्रीनल, एड्रीनल ग्लैंड से दो तरह के हार्मोन्स का सिक्रेशन होता है, दो तरह का हार्मोन स्रावित होता है। एक तो हो गया एड्रेनालिन, एड्रेनालिन, एड्रेनालिन हो गया, और दूसरा हो गया कॉर्टिसोल, दूसरा हो गया कॉर्टिसोल। तो, तो जो इसमें से एड्रे, एड्रेनालिन जो हार्मोन है इसी को आ, कहा जाता है fight and flight hormone, adrenaline को। और कॉर्टिसोल क्या करता है, वो ये एक एंटी स्ट्रेस हार्मोन है cortisol. Pituitary gland, pituitary gland जो है ये यहाँ से ग्रोथ हार्मोन सिक्रेट होता है, ऑक्सीटोसिन के सिक्रेशन के लिए भी यही रिस्पॉन्सिबल है। पैराथायराइड ग्लैंड, पैराथायराइड ग्लैंड से थायराइड ग्लैंड से थायरॉक्सिन जो है दोनों में पैराथायराइड दे दिया। यहाँ थायराइड ग्लैंड है, पैराथायराइड नहीं है, थायराइड ग्लैंड है। यहाँ पे सी में थायराइड ग्लैंड है। थायराइड ग्लैंड से थायरॉक्सिन नामक नाम का जो है हार्मोन स्रावित होता है, हार्मोन सिक्रेट होता है, थायरॉक्सिन हार्मोन। और पैराथायराइड ग्लैंड से क्या क्या सिक्रेट होता है, क्या स्रावित होता है, पैराथायराइड नाम का जो है पैराथायराइड हार्मोन यहाँ से निकलता है। और पैराथायराइड हार्मोन का फंक्शन क्या है, पैराथायराइड हार्मोन जो है कैल्शियम के ऑब्जर्वेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है। सो, इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा B, adrenal gland.
Next question, which mineral is required for the proper functioning of the nervous system and the nervous system in the body? तो muscular system and nervous system के नॉर्मल फंक्शनिंग के लिए जो एलिमेंट रिस्पॉन्सिबल है, रिक्वायरमेंट जिसकी होती है, वो है मैग्नीशियम। राइट ऑप्शन यहाँ पे सी होगा। Next question, after white washing the walls what is the reason for the shine after two three days? जब uh, चूने से वाल को पेंट कर दिया जाता है तो दो तीन दिन के बाद में शाइनिंग वहाँ पे क्यों आ जाती है? देखिए, क्विक लाइम, क्विक लाइम होता है कैल्शियम ऑक्साइड। तो जब हम इसको वाटर में डिजोल्व कर देते हैं, वाटर में डिजोल्व कर दिया हमने, यानी इसका घोल बना लिया, सॉल्यूशन तैयार कर लिया, पेंट बना लिया वाल के वाइट वॉशिंग करने के लिए, पेंट करने के लिए, तो ये हो गया क्विक लाइम स्लेक्ट लाइम में कन्वर्ट हो गया। किसमें? सी ए ओ एच का होल ट्वाइस में बदल गया, सी ए ओ एच का होल ट्वाइस में बदल गया। अब जो है दो तीन दिनों तक ये, ये यहाँ जो है आसपास में कार्बन डाइऑक्साइड जो है C O two, carbon dioxide C O two, तो ये सी ओ टू से रिएक्शन करेगा और बना लेगा calcium carbonate, C A C O three plus H two O बना लेगा। ये कैल्शियम कार्बोनेट जो है जिससे एक का सेल बना हुआ होता है, इसी की वजह से जो वाल जब पहले चूने से जो पेंट किया गया है वो चमकने लगता है, साइन करने लगता है टू टू थ्री डेज के बाद में। कौन सा रिस्पॉन्सिबल है? Calcium carbonate. Right option A हो जाएगा, due to the formation of calcium carbonate. Next question, chip makers remove oxygen gas from the bag of chips and fill it with which gas? देखिए, चिप्स जो है उसको तला गया है फैट में, और लंबे समय तक चिप जो है, चिप्स जो है वो कुरकुरा बना रहे, उसका तरोताज़ा रहे, उसके लिए उसमें जो फैट यूज किया गया है फैट का ऑक्सीडेशन नहीं होना चाहिए। और यदि ऑक्सीजन प्रेजेंस है उसमें तो फैट का ऑक्सीडेशन हो जाएगा और चिप जब बहुत चिप्स जो है बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाएगा, यानी उसका कुरकुरापन जो है जो वो ख़त्म हो जाएगा। तो उसको ख़त्म करने के लिए ऑक्सीजन को रिमूव करके हम ऐसा एलिमेंट उसमें डाल देंगे जिसमें जो कि ऑक्सीडेशन ही नहीं करे फैट का, लेस रिएक्टिव हो, जैसे नाइट्रोजन, नाइट्रोजन को उसमें भर देंगे तो वो लेस रिएक्टिव है और उसका फैट का ऑक्सीडेशन भी नहीं करेगा, चिप्स लंबे समय तक कुरकुरे रहेंगे। तो नाइट्रोजन को फिल किया जाता है, राइट ऑप्शन सी होगा। Next question, with reference to evaporation choose the correct statement from the following.
It is a superficial phenomenon, बिल्कुल ये सरफेस फिनोमिनन है। सरफेस फिनोमिनन कैसे है? जैसे मान लीजिए कि कोई कंटेनर है या कोई वाटर बॉडी है, इसमें वाटर फिल किया गया है, वाटर भरा हुआ है, इसके सरफेस पे जो वाटर के मॉलिक्यूल हैं, सरफेस पे जो वाटर के मॉलिक्यूल्स हैं, ये अपने आसपास से हीट को गेन करेंगे। हीट को गेन करके below boiling point, boiling point के बिलो जब वाटर जो है वाटर वेपर में कन्वर्ट करता है, कन्वर्ट होता है, तो उसी को इवेपोरेशन कहा जाता है, नहीं तो वेपोराइजेशन कहा जाएगा। तो इवेपोरेशन आसपास से ही अपने हीट गेन कर लेते हैं और बिलो बॉइलिंग पॉइंट ये वाटर वेपर में कन्वर्ट हो जाते हैं, वाटर वेपर में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो ये सरफेस पर का जो वाटर है ये कन्वर्ट होते हैं, तो इसलिए ये सरफेस फिनोमिनन है, यानी सुपरफिशियल, अ, फिनोमिनन है। तो ये जो ऑप्शन है वो सही है। Its rate depend on temperature, बिल्कुल इवेपोरेशन का रेट टेम्परेचर पर डिपेंड करता है। इसका एग्जाम्पल है, जैसे अभी आप वाटर छिड़क दीजिए और फिर गर्मी में छिड़किए, गर्मी के मौसम में, तो छिड़के हुए, छिड़का हुआ वाटर पहले कब सूखेगा? गर्मी के मौसम में जब हम वाटर छिड़क देंगे तो वो, अ, जल्दी से सूख जाएगा, और जाड़ के मौसम में या बरसात के मौसम में यदि वाटर को हम छिड़कते हैं तो वो, अ, जल्दी से नहीं सूखेगा, देर लगेगा उसको सूखने में। तो टेम्परेचर पे डिपेंड करता है, टेम्परेचर यदि इंक्रीज हो जाता है तो इवेपोरेशन का रेट इंक्रीज हो जाता है। फर्स्ट। सेकंड, ह्यूमिडिटी, यदि एटमॉस्फेयर में ह्यूमिडिटी ज़्यादा है, जैसे बरसात का मौसम है, मानसून का टाइम है, ह्यूमिडिटी ज़्यादा है, तो ह्यूमिडिटी जब ज़्यादा है तो बरसात के मौसम में आप फील किए होंगे, एक्सपीरियंस किए होंगे कि, अ, कपड़े देरी से सूखते हैं और, अ, गर्मी के मौसम में कपड़े जो है जल्दी से सूख जाते हैं। क्यों? क्योंकि गर्मी या जाड़े के मौसम में जो है ह्यूमिडिटी कम रहती है, अ, एटमॉस्फेयर में ह्यूमिडिटी कम रहती है, लेकिन बरसात के मौसम में, मानसून के सीजन में ह्यूमिडिटी ज़्यादा रहती है, तो कपड़े जल्दी से नहीं सूखते हैं। तो ह्यूमिडिटी पे डिपेंड करता है rate of evaporation. And wind speed, बिल्कुल विंड स्पीड यदि ज़्यादा है तो इवेपोरेशन का रेट ज़्यादा होता है। इसका एग्जाम्पल है, आप कपड़े को साफ़ कीजिए और, अ, ऐसे ही, अ, फैला दीजिए, अ, दो कपड़े साफ़ कीजिए, एक कपड़े को ऐसे ही फैला दीजिए और एक कपड़े को रूम में, अ, फ़ैन चला करके उसको फैला दीजिए। तो जिस रूम में फ़ैन चल रहा है उस रूम का कपड़ा जल्दी से सूखेगा, क्योंकि फ़ैन चलने से, अ, विंड का स्पीड इंक्रीज कर जाता है और विंड का स्पीड इंक्रीज कर जाने से इवेपोरेशन का रेट इंक्रीज कर जाता है, जिससे वाटर में जो, अ, सॉरी, जो कपड़े में जो वाटर मॉलिक्यूल्स है जल्दी से इवेपोरेट हो जाते हैं और कपड़ा जो है जल्दी से सूख जाता है। तो विंड स्पीड पे डिपेंड तो करता ही है, सो बी ऑप्शन सही है। अ, it produces cooling effect, बिल्कुल ये हो क्या रहा है यहाँ पे, वाटर मॉलिक्यूल जो है अपने आस पास से हीट को गेन कर रहे हैं, तो जब आस पास से हीट को गेन करेंगे तो कूलिंग इफेक्ट ये प्रोड्यूस करेंगे ही। जैसे गर्मी के मौसम में बहुत ज़्यादा गर्मी है, अपने घर के सामने हम रोड पे क्या करते हैं, पानी को छिड़क देते हैं। पानी छिड़क क्यों पानी छिड़क देते हैं? पानी छिड़कने से वो पानी जो है अपने आसपास से हीट गेन करके इवेपोरेट होंगे, और जब आसपास से हीट गेन करेंगे तो आसपास जो है ठंडा हो जाएगा। दूसरा एग्जाम्पल मैं देता हूँ, सैनिटाइजर ले लीजिए अपने हाथ पे, नेल पॉलिश ले लीजिए, यानी इथाइल अल्कोहल अपने हाथ पे ले लीजिए, तो आप देखेंगे कि जि-, जिस पॉइंट पे आप उस चीज़ उसको रखेंगे वहाँ पे ठंडा फील होगा, कूल कूल फील होगा। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि हमारे हाथ के उस क्षेत्र से, उस रीजन से ये हीट गेन करके इथाइल अल्कोहल हो गया, इथेनॉल हो गया या नेल पॉलिश हो गया, इवेपोरेट हो गया, तो हीट गेन करके इवेपोरेट हुआ तो उस पोर्शन पे ठंड फील होगा ही, ठंडा महसूस होगा ही। तो, अ, इवेपोरेशन जो है, अ, कूलिंग इफेक्ट को प्रोड्यूस करता है, ये सही स्टेटमेंट है। It is a chemical change. Chemical change क्या होता है? जब कोई न्यू सब्सटेंस बन जाए, बॉन्ड बने, नया सब्सटेंस बने, तो यहाँ पर इवेपोरेशन जब हो रहा है तो वाटर मॉलिक्यूल जो है सॉलिड फेज से गैसियस फेज में कन्वर्ट हो रहा है। जस्ट यहाँ पे फेज चेंज हो रहा है, सॉलिड से, अ, सॉरी, सॉलिड, अ, लिक्विड से गैसियस फेज में कन्वर्ट हो रहा है। तो यहाँ पे जस्ट फेज चेंज हो रहा है, लिक्विड से गैसियस फेज में वाटर ज-, मॉलिक्यूल जा रहा है। यहाँ पे कोई न्यू सब्सटेंस नहीं बन रहा है, न्यू प्रोडक्ट नहीं बन रहा है। That's why, a, evaporation जो है एक फिजिकल चेंज है, केमिकल चेंज नहीं है। तो डी स्टेटमेंट जो है ये रॉन्ग है। तो, अ, with reference to evaporation choose the correct state-, statement from the, uh, following. तो ए स्टेटमेंट सही है, बी सही है, सी सही है, डी गलत है। So right option will be E more than one. Next question, match list 1 with list 2 and select the correct answer using the codes given below. तो सिल्वर क्लोराइड, सिल्वर क्लोराइड का यूज किया जाता है, आ, फोटोक्रोमेटिक ग्लास के मैन्युफैक्चरिंग में। फोटोक्रोमेटिक, क्रोमा का क्या मतलब होता है? कलरफुल। तो फोटो, आ, कलरफुल ग्लास के प्रोडक्शन में, फोटोक्रोमेटिक ग्लास के मैन्युफैक्चरिंग में यूज किया जाता है सिल्वर क्लोराइड का। सिल्वर क्लोराइड का तो ए का 2 हो जाएगा। सिल्वर आयोडाइड का यूज कहाँ पे किया जाता है? सिल्वर आयोडाइड का यूज किया जाता है for causing artificial rain, artificial rain कराने में। सिल्वर आयोडाइड जो है एक हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियस के जैसा बिहेव करता है। देखिए कि कोई भी वाटर बॉडी है, वहाँ से वाटर इवेपोरेट करके यानी वेपर फेज में कन्वर्ट होकर के ऊपर जाता है, तो ऊपर जाएगा तो बादल तभी बनेंगे, बरसात तभी होगी जब वाटर का कंडेंसेशन होगा। और कंडेंसेशन होने के लिए वहाँ पे डस्ट पार्टिकल का होना जरूरी है, यानी किसी, किसी ना किसी हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियस का होना वहाँ पे ज़रूरी है। तो आर्टिफिशियल रेन हमें कराना हो तो क्या करेंगे? सिल्वर आयोडाइड का यूज करेंगे। सिल्वर आयोडाइड क्या करता है? एक हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियस के जैसा बिहेव करता है। ये क्या करेगा? वाटर वेपर को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा और एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर देगा कंडेंसेशन के लिए। तो इसके अराउंड वाटर मॉलिक्यूल जो है कंडेंसे, उनका कंडेंसेशन हो जाता है, और वो वाटर ड्रॉपलेट में कन्वर्ट हो जाते हैं। वाटर ड्रॉपलेट का साइज जैसे जैसे बढ़ते चला जाता है उस पर ग्रेविटेशनल फोर्स का वैल्यू बढ़ते चला जाता है और वो ग्रेविटेशनल फोर्स के इफेक्ट में आकर के नीचे गिर जाता है, जिसे रेनफॉल कहा जाता है। सिल्वर ब्रोमाइड, सिल्वर ब्रोमाइड का यूज फोटोग्राफिक में किया जाता है। फोटोग्राफी में सिल्वर ब्रोमाइड का फोटोग्राफिक प्लेट में यूज किया जाता है, तो सी का हो जाएगा फोर। और सिल्वर नाइट्रेट का यूज कहाँ किया जाता है? सिल्वर नाइट्रेट का यूज किया जाता है ink use during voting. Voting में जो इंक यूज किया जाता है, वोट करने के बाद में जो निकलते हैं, जिनके उंगलियों पे इंक लगाया जाता है जो जल्दी से मिटता नहीं है, उसमें क्या होता है? सिल्वर नाइट्रेट होता है। तो इसमें से राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? ए का टू, बी का थ्री, सी का फोर एंड डी का वन। राइट ऑप्शन सी होगा। Next question, consider the following statements. Coal, petroleum and natural gas are fossil fuels. बिल्कुल ये फॉसिल फ्यूल्स ही हैं, लाखों करोड़ों साल पहले ये नीचे दब गए और दबने के बाद में ये फ्यूल में कन्वर्ट हो गए, कोल में कन्वर्ट हो गए, पेट्रोलियम में कन्वर्ट हो गए, नेचुरल गैसेस में कन्वर्ट हो गए, तो ये फॉसिल फ्यूल्स ही हैं। Gasoline is a mixture of benzene and alcohol. बिल्कुल नहीं, गैसोलीन जो है बेंजीन एंड एल्कोहल का मिक्सचर नहीं है। गैसोलीन गैसोहोल, गैसोलीन मैं कह रहा हूँ, गैसोहोल जो है वो बेंजीन का नहीं होता है, इसमें इथाइल एल्कोहल होता है एंड पेट्रोल होता है। 90% पेट्रोल होता है और 10% इथाइल एल्कोहल होता है। गैसोहोल में 90% पेट्रोल होता है और 10% इथाइल एल्कोहल यानी C two five O H होता है। ठीक है, तो ये टू सेकंड जो स्टेटमेंट है ये रॉन्ग है, फर्स्ट स्टेटमेंट सही है। Geothermal energy is unconventional energy sources. बिल्कुल, जियोथर्मल एनर्जी क्या है? जैसे जैसे अर्थ क्रस्ट के नीचे हम जाते हैं टेम्परेचर इंक्रीज करते चला जाता है। इतना ज़्यादा टेम्परेचर है कि अर्थ क्रस्ट के अंदर जो भी मेटल्स पाए जाते हैं वो मोल्टेन स्टेट में पाए जाते हैं। तो मतलब अर्थ क्रस्ट के अंदर थर्मल एनर्जी है, उस थर्मल एनर्जी का यूज हम करें, जैसे उसको उससे उसका यूज करते हुए वाटर को स्टीम में कन्वर्ट कर दें और स्टीम को काफ़ी हाई फोर्स के साथ, काफ़ी हाई स्पीड के साथ हम टरबाइन पे जाने दें तो टरबाइन रोटेट करेगा, उससे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो सकता है। ठीक है, तो जियोथर्मल एनर्जी का यूज करके इलेक्ट्रिसिटी जनरेट किया जा सकता है और वो एक अनकन्वेंशनल एनर्जी सोर्स होगा, एनर्जी सोर्स है। लद्दाख वगैरह में इस तरह के अरेंजमेंट किए गए हैं, किए जा रहे हैं। तो थ्री जो है ये सही है। Gobar gas mainly consist of methane. तो गोबर गैस में मेनली मीथेन ही होता है, ऐसे कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह भी होता है, तो मीथेन मेनली मीथेन ही होता है। तो फोर जो है सही होगा। गलत कौन सा है? ओनली टू गलत है यहाँ पे। सही कौन सा है? वन थ्री एंड फोर। तो वन थ्री एंड फोर जब सही हो जाएगा तो राइट ऑप्शन डी हो जाएगा, right option D one three and four.
Next question, which of the following polymers are use in making bullet proof objects. तो बुलेट प्रूफ ऑब्जेक्ट्स बनाने में पॉलीकार्बोनेट का यूज किया जाता है। ऑर्डिनरी ग्लास के बीच में ये पॉलीकार्बोनेट्स का लेयर को सैंडविच किया जाता है, इसमें रख दिया जाता है और वो बुलेट प्रूफ बन जाता है वो ग्लास। राइट ऑप्शन यहाँ पे ये तो डी तो सही है ही, साथ ही केवलार भी है, इसके रेसिस्टेंस, केवलार का जो है ये इसमें हाई रेसिस्टेंस होता है, resistance, high strength and low weight की वजह से इसका भी यूज किया जाता है, केवलार का भी यूज किया जाता है। तो इसमें से राइट ऑप्शन ई हो जाएगा मोर देन वन। इसका बुलेट प्रूफ जैकेट बनाने में इसका यूज किया जाता है, जैसे कोई बुलेट आ रही है, गोली आ रही है तो उससे बचाव कर देता है। Next question, uranium 238 naturally decomposes into which element. तो नेचुरली ये डिकम्पोज होकर के थोरियम 234 में ये कन्वर्ट हो जाता है और फिर ये थोरियम 234 जो है प्रोक्टीनियम 234 में कन्वर्ट हो जाता है। तो किस में कन्वर्ट हो रहा है यूरेनियम 238, ये थोरियम 234 में कन्वर्ट हो रहा है। सो राइट ऑप्शन यहाँ पे सी होगा। Next question, to prevent tooth decay we advise to brush our teeth regularly, the nature of the commonly use toothpaste is. किस नेचर का होगा? तो ये समझने के लिए हमें जानना होगा कि हमारे मुंह का जो मीडियम है वो कैसा है, एसिडिक है या बेसिक है। जैसे हमारे मुंह में बहुत सारे बैक्टीरिया होते हैं, बैक्टीरिया जो भी कार्बोहाइड्रेट है, ग्लूकोज है, उसको ये कन्वर्ट कर देते हैं एसिड में, मतलब उसके डिकम्पोजिशन के बाद में एसिड प्रोड्यूस करते हैं बहुत सारे ऐसे बैक्टीरिया। तो एसिड प्रोड्यूस हुआ है तो उस एसिड को यदि न्यूट्रलाइज नहीं करें तो हमारे टूथ का डीके होने लगता है, यानी हमा-, हमारे दांते जो है ख़राब होने लगती है, झड़ने लगता है, टूटने लगता है। तो उस एसिड को न्यूट्रलाइज करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, बेस प्रोवाइड करना पड़ेगा ना, ताकि एसिड बेस एक दूसरे के इम्पैक्ट, इम्पैक्ट को ख़त्म कर दें, यानी न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन हो जाए। एसिड जो है बेस से मिल करके, एसिड बेस से मिल करके एक सॉल्ट बना ले और वाटर मॉलिक्यूल हो जाए, वहाँ से निकल जाए, तो यानी न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन हो जाए। तो इसके लिए हमें अल्कलाइन मीडियम प्रोवाइड करना पड़ेगा। तो टूथपेस्ट जो है उसका नेचर अल्कलाइन होता है, यानी बेसिक होता है। राइट ऑप्शन बी होगा। Next question, which one of the following is major constituent of clove oil. तो क्लोव ऑयल में मेजर कंस्टिट्यूएंट होता है एक कंपाउंड है, उसका नाम है यूजेनॉल। यूजेनॉल इसका फार्मूला होता है यूजेनॉल का C ten H twelve O two, C ten H twelve O two, ये यूजेनॉल का फार्मूला होता है, यही मेनली पाया जाता है क्लोव ऑयल में। सो राइट ऑप्शन यहाँ पे बी होगा।
Next question, consider the following statements. Diamagnetic substances are those substances which have one unpaired electrons. जिसके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, जिन सब्सटेंस के पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उनको डायामैग्नेटिक नहीं कहा जाता, उनको पैरामैग्नेटिक कहा जाता है, पैरामैग्नेटिक। जैसे ऑक्सीजन, ऑक्सीजन के लिए यदि हम मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम ड्रॉ करें तो हम पाएंगे कि उसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तो इसलिए पैरामैग्नेटिक है कौन सा, ऑक्सीजन पैरामैग्नेटिक है। उसी तरीके से हाइड्रोजन का आप यदि मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम ड्रॉ करें तो आप पाएंगे कि हाइड्रोजन के केस में उसके इलेक्ट्रॉन्स पेयर्ड हैं, तो इसलिए हाइड्रोजन जो है वो डायामैग्नेटिक सब्सटेंस है, डायामैग्नेटिक। तो जिसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो पैरामैग्नेटिक होते हैं, डायामैग्नेटिक नहीं होते हैं। तो ये स्टेटमेंट तो रॉन्ग है। पैरामैग्नेटिक सब्सटेंसेस ऑफ और substances become weakly magnetise under the application of magnetic field. देखिए तीन तरह के सब्सटेंसेस हैं, एक तो डायामैग्नेटिक, एक पैरामैग्नेटिक और एक फेरोमैग्नेटिक। मैं तीनों को लेकर के मान लीजिए कि एक यहाँ पे मैं ले रहा हूँ डायामैग्नेटिक सब्सटेंस ले रहा हूँ, डायामैग्नेटिक, और यहाँ पे एक पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस ले रहा हूँ और यहाँ पे एक फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस ले रहा हूँ। तो यदि मैं यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई करूँ, मैग्नेटिक फील्ड किस पे, डायामैग्नेटिक पे, ये पारा हो गया और ये फेरो हो गया। डायामैग्नेटिक सब्सटेंस पे जो ही मैं मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई करूँगा तो ये रिपल्सिव फोर्स एग्जर्ट करना शुरू कर देगा। तो इसमें रिपल्सिव फोर्स एग्जर्ट होता है, रिपेल करता है मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को रिपेल करेगा, रिपेल करेगा और रिपेल करेगा मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को डायामैग्नेटिक। तो इसमें मैग्नेटाइजेशन तो होगा, लेकिन जिस डायरेक्शन में magnetic external magnetic field apply किया गया है उसके अपोजिट डायरेक्शन में मैग्नेटाइजेशन इसका होगा। किसका, डायामैग्नेटिक सब्सटेंस का। मतलब ये रहा कि मैग्नेटिक फील्ड और डायामैग्नेटिक मटेरियल के बीच में रिपल्सिव फोर्स लगता है, रिपेल करता है ये। तो डायामैग्नेटिक का ये हो गया। पैरामैग्नेटिक में क्या हो जाएगा, पैरामैग्नेटिक में यदि एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई किया जाए तो ये अट्रैक्ट करेगा, वीकली अट्रैक्शन होगा इसमें, अट्रैक्ट करेगा मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा, ये मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा, लेकिन ये जो अट्रैक्शन होगा उतना ज़्यादा स्ट्रॉन्गर नहीं होगा जितना कि फेरोमैग्नेटिज्म में होता है। तो इसमें भी मैग्नेटाइजेशन तो होगा क्योंकि स्मॉल अट्रैक्शन हो रहा है, जिस डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई किया गया है उसी डायरेक्शन में यहाँ पर मैग्नेटाइजेशन होगा पैरामैग्नेटिक के केस में। और फेरोमैग्नेटिज्म में क्या होगा, फेरोमैग्नेटिक मटेरियल में इस पे जो ही आप मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई करेंगे स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन होगा, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को काफ़ी ये ज़्यादा अट्रैक्ट करेगा, तो यहाँ पे इनका, इनकी क्राउडिंग जो है बहुत ही ज़्यादा होगी, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की क्राउडिंग ज़्यादा होगी। फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस स्ट्रांगली अट्रैक्ट करता है मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को, और इसमें जो मैग्नेटाइजेशन होगा बहुत ही हाई होगा। मैग्नेटाइजेशन उसी डायरेक्शन में होगा जिस डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई किया गया है। निश्चित रूप से आप diamagnetic, paramagnetic and ferromagnetic material पे मैग्नेटिक फील्ड का क्या इफेक्ट पड़ता है समझ गए होंगे। अब ऑप्शंस पे हम आते हैं और देखते हैं कि कौन सा ऑप्शन इसमें सही आ रहा है। तो अभी तक हम लोगों ने देखा कि स्टेटमेंट वन रॉन्ग है। सेकंड स्टेटमेंट, पारामैग्नेटिक सब्सटेंसेस और substances become weakly magnetise under the additional addition application of magnetic field. अभी डायग्राम में आपने देखा कि पारामैग्नेटिक सब्सटेंसेस का जो मैग्नेटाइजेशन होता है स्मॉल होता है, तो सॉरी ये सही है, ये सेकंड स्टेटमेंट सही है। थर्ड स्टेटमेंट कह रहा है the substances which get magnetise freely when placed in a magnetic field are called diamagnetic substances. बिल्कुल स्ट्रांगली रिपेल करता है मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को, तो इसमें मैग्नेटाइजेशन तो होता है, अपोजिट डायरेक्शन में मैग्नेटाइजेशन होता है, इसलिए स्टेटमेंट थ्री सही है। तो टू एंड थ्री स्टेटमेंट सही होगा यहाँ पे। सो राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? राइट ऑप्शन डी हो जाएगा यहाँ पे। स्टेटमेंट वन रॉन्ग है, स्टेटमेंट टू एंड स्टेटमेंट थ्री सही है। मतलब पारामैग्नेटिक में स्मॉल मैग्नेटाइजेशन होगा, डायामैग्नेटिक में स्ट्रॉन्गर मैग्नेटाइजेशन होगा, अपोजिट डायरेक्शन में होगा। Next question, the intensity of an earthquake is measured by. तो रिक्टर स्केल पे मेजर किया जाता है, राइट ऑप्शन ए होगा यहाँ पे। केल्विन स्केल पे टेम्परेचर, डेसिबल्स में का साउंड की इंटेंसिटी को मेजर किया जाता है, साउंड के लेवल को मेजर किया जाता है। और पास्कल, ये तो प्रेशर का यूनिट है, प्रेशर को पास्कल में मेजर किया जाता है। Next question, which of the following is the best quality coal. तो उसी कोल की क्वालिटी बेस्ट होगी जिसमें कार्बन कंटेंट ज़्यादा होंगे। तो पीट में यदि देखें, पीट कोल में, तो पीट कोल में लेस देन फोर्टी परसेंट जो है अराउंड कोल हो, कार्बन होता है, less than forty percent, less than forty percent carbon content होता है। लिग्नाइट की बात करें तो लिग्नाइट में forty to fifty five percent, forty to fifty five percent carbon content होता है इसमें। और यदि बिटुमिनस की बात करें तो बिटुमिनस में forty to eighty percent carbon content होता है, forty to eighty percent carbon content content. और एंथ्रासाइट में eighty to ninety five percent, anthracite में eighty to ninety five percent carbon content होता है। तो अब देख लीजिए किसमें कार्बन कंटेंट ज़्यादा है, एंथ्रासाइट में, जिसमें कार्बन कंटेंट ज़्यादा होगा वहीं सबसे अच्छा कोल माना जाएगा। तो इसकी क्वालिटी सबसे अच्छी होती है एंथ्रासाइट की, राइट ऑप्शन सी होगा।
Next question, when a body falls freely towards the earth its total energy. तो देखिए कहीं पर भी टोटल एनर्जी रिमेन कंजर्व रहता है, रिमेन कांस्टेंट रहता है, हमेशा एनर्जी कंजर्व रहता है, इसमें कोई टर्म्स एंड कंडीशन है ही नहीं, एनर्जी हमेशा कंजर्व रहता है। इस केस में क्या दिया हुआ है, यहाँ पे दिया हुआ है कि कोई ऑब्जेक्ट है, कोई ऑब्जेक्ट मान लीजिए कि यहाँ पे ग्राउंड सरफेस ये है, एच हाइट से किसी ऑब्जेक्ट को जब हम फॉल कराते हैं, थ्रो नहीं करना है, जस्ट फॉल करा दीजिए एच हाइट से, तो u is equal to zero हो जाएगा यहाँ पे। तो you zero हो गया तो काइनेटिक एनर्जी कितनी हो गई, जीरो हो गई। पोटेंशियल एनर्जी कितनी हो गई, एम जी एच हो गई। तो टोटल एनर्जी यहाँ पे इस पॉइंट पे कितना हो जाएगा, ई, यानी टोटल एनर्जी कितना है, एम जी एच है, एम जी एच है। तो आप पाएंगे इस पॉइंट पे जब ये ऑब्जेक्ट ब्लॉक मूव करके आएगा इस पॉइंट पे, तो यहाँ पर पे भी total energy E is equal to M G H ही होगी। टोटल एनर्जी मतलब, आ, मतलब mechanical energy, total mechanical energy मतलब काइनेटिक एंड पोटेंशियल यहाँ पे इस केस में। और इस पॉइंट पे भी total mechanical energy M G H ही होगी, यानी टोटल एनर्जी जो है रिमेन सेम रह रही है। तो through out of the journey, इस ऑब्जेक्ट के जर्नी के थ्रू आउट जो है टोटल एनर्जी रिमेन कंजर्व रहेगी, total mechanical energy remain conserve रहेगी। देखिए दो टर्म आता है, एक तो कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी, एनर्जी हमेशा कंजर्व रहता है, और दूसरी बात यह है conservation of mechanical energy. Conservation of mechanical energy हमेशा कंजर्व नहीं रहता है। मैकेनिकल एनर्जी तभी कंजर्व रहता है जब उस ऑब्जेक्ट पे या उस सिस्टम पे ओनली कंजर्वेटिव फोर्स एक्ट कर रहा हो, और यदि नॉन कंजर्वेटिव फोर्स एक्ट कर रहा हो तो उसका वर्क डन जीरो हो। नॉन कंजर्वेटिव जैसे फ्रिक्शन, एयर ड्रैग को नॉन कंजर्वेटिव फोर्स कहा जाता है, और कंजर्वेटिव फोर्स में gravitational force, magnetic force, electrical force, ये सारे फोर्सेस आते हैं कंजर्वेटिव फोर्स में। तो यहाँ पर ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है, कंजर्वेटिव फोर्स लग रहा है, तो यहाँ पे टोटल मैकेनिकल एनर्जी भी कंजर्व है और टोटल एनर्जी तो हमेशा कंजर्व रहता ही रहता है। तो remain the same, when a body falls freely towards the earth its total energy remain the same. Right option will be D. Next question, what are X-rays? तो एक्सरे जो है सबसे पहली बात है कि ये एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, ईएम वेव है। और किस तरह का वेव है ये? ईएम वेव है तो किस तरह का वेव है ये? तो ये शॉर्ट वेव है, शॉर्ट वेवलेंथ का वेव है। जैसे इसका वेवलेंथ जो होता है zero point zero one nanometre से लेकर के टेन नैनोमीटर के बीच में होता है, टेन नैनोमीटर। तो निसंदेह ये शॉर्ट वेव है, शॉर्ट वेव है। तो elect rays of electrons, electrons का रेज है ही नहीं। Electromagnetic radiation of very long wave बिल्कुल नहीं। Electromagnetic radiation of very short wave, इसका वेवलेंथ बहुत ही शॉर्ट होता है, तो ये सही है statement. Visible radiation, X-ray visible region में नहीं आता है, तो ये विजिबल रेडिएशन है ही नहीं। So right option will be C.
Next question, when the speed of a car is doubled, what will be the braking force to stop it in the same distance? Suppose कीजिए कि ये एक कार है और इसको यहाँ जा कर के रुक जाना है, तो मान लीजिए इस कार को यहाँ पे, कार का स्पीड जो है यू है और यहाँ पे जा कर के v is equal to zero होना है और इस पे ब्रेक अप्लाई किया जाएगा तो वो उसको रुकना है, v is equal to zero हो जाना है। तो यहाँ पे हम जानते हैं कि v square is equal to U square plus two A S होता है। इन दोनों के बीच में यदि डिस्टेंस एस हो, यहाँ से यहाँ जाने में यदि डिस्टेंस एस डिस्टेंस पे जाकर के रुक जा रहा हो, तो हम जानते हैं कि v square is equal to होता है U square plus two A S. तो यहाँ से ए का वैल्यू निकाल लीजिए, वी तो जीरो होना है, तो ए इज इक्वल टू हो जाएगा, यहाँ से नेगेटिव में आएगा चूँकि रिटार्डिंग है तो यहाँ माइनस हम रख देंगे, तो माइनस रखेंगे तो यहाँ से आएगा U square by two S, U square by two S, ठीक है, A one is equal to आ गया। अब इस स्पीड को दोगुना कर देना है, तो यहाँ से फोर्स कितना अप्लाई हो जाएगा, यहाँ पे F one is equal to कितना हो जाएगा, F one is equal to हो जाएगा मास इंटू एक्सेलरेशन, यानी M A square by two S, two S इतना शुरू में फोर्स अप्लाई किया गया। अब देखिए यहाँ पे यदि यू को दोगुना कर दिया जाएगा तो ए टू कितना हो जाएगा, इसी, इसी एक्सप्रेशन में रख दीजिए U square by two S में, तो टू you का स्क्वायर बाई टू एस, तो टू का स्क्वायर बन करके आ जाएगा four into U square by two S. तो इसी में यदि आप मास से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये एफ टू निकल जाएगा, तो F two is equal to यहाँ मास से अप्लाई कर दीजिए, यहाँ मास से अप्लाई कर दीजिए, तो M U square by two S क्या है, ये एफ वन है, तो एफ टू का वैल्यू जो आ जाएगा वो आ जाएगा फोर एफ वन। मतलब ये रहा कि उसी डिस्टेंस पे उस यदि कार को रोकना है तो चार गुना फोर्स अप्लाई करने करना पड़ेगा, फोर टाइम्स फोर्स जो है अप्लाई करना पड़ेगा। So right option will be quadruple A. Next question, which of the following has the same dimensional formula as the formula for impulse? तो इम्पल्स क्या होता है, इम्पल्स को हम जे से दिखाते हैं, जे इज इक्वल टू होता है force into time, force into time. तो और ये इम्पल्स होता क्या है, जब कोई बहुत बड़ा लार्जर फोर्स, एक larger force short duration of time के लिए किसी ऑब्जेक्ट पे एक्ट करता है, तो उस केस में फोर्स एंड टाइम का मल्टीप्लिकेशन इम्पल्स कहलाता है, इम्पल्स कहा जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल मान लीजिए कि एक बैट्समैन है और उसकी तरफ बॉल फेंका जा रहा है, बॉलर बॉल फेंक रहा है, तो वो शॉट जब लगाता है तो बैट, बैट के कंटेक्ट में ball short duration of time के लिए आता है और उस पर एक बहुत बड़ा फोर्स एग्जर्ट हो जाता है, तो उस केस में फोर्स एंड टाइम के मल्टीप्लिकेशन को कहा जाएगा क्या, इम्पल्स। और हम जानते हैं एफ इज इक्वल टू होता है delta P, rate of change in linear momentum, Rate of change in linear momentum into time तो है ही, टाइम से टाइम कट जाएगा, तो इम्पल्स जो आता है वो डेल्टा पी आता है। डेल्टा पी का मतलब चेंज इन लीनियर मोमेंटम मतलब P two minus P one, तो जे जो हो गया P two minus P one हो गया, आ, मतलब, आ, change in linear momentum. Linear momentum जो होता है पी एम वी होता है, तो पी का यूनिट क्या हो जाएगा, के जी मीटर पर सेकेंड। तो इम्पल्स का यूनिट क्या हो जाएगा, यहाँ से के जी मीटर पर सेकेंड हो जाएगा। तो डायमेंशनल फार्मूला इसका क्या हो जाएगा, इसका M L T minus one इसका डायमेंशनल फार्मूला हो जाएगा। अब देखिए इसमें से फोर्स का डायमेंशनल फार्मूला क्या होता है, K G metre per second square, यानी M L T minus two होता है फोर्स का। मोमेंटम का कितना होता है, लीनियर मोमेंटम का, लीनियर मोमेंटम का तो यही होगा ना, M L T minus one, तो ये सही होना चाहिए। टॉर्क, टॉर्क क्या होता है, टॉर्क इज इक्वल टू होता है आर क्रॉस एफ, यानी R F, R F, R क्या हो गया मीटर में रेडियस हो गया मीटर, आ, फोर्स जो हो गया मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, तो K G metre per second square यानी K G metre square per second square इसका यूनिट हो गया। तो इसका डायमेंशनल क्या हो गया, M L square T minus two, जो इम्पल्स के डायमेंशन के इक्वल नहीं है, तो फोर्स तो होगा नहीं, टॉर्क भी नहीं होगा। Rate of change of linear momentum, linear momentum का चेंज देता तो इम्पल्स के डायमेंशनल फार्मूला के इक्वल है, लेकिन rate of change of linear momentum के इक्वल नहीं है। Rate of change of linear momentum क्या होता है, फोर्स, तो इसका क्या हो जाएगा M L T minus two, तो ये भी इक्वल होगा ही नहीं, तो कौन सा होगा, मोमेंटम के यूनिट के इक्वल यूनिट है, अ, इम्पल्स का, या डायमेंशनल फार्मूला दोनों का इक्वल है। सो राइट ऑप्शन यहाँ पे बी होगा। Next question, by what is the colour of light determined. तो वेवलेंथ से लाइट का कलर डिटरमाइन होता है। By what is the colour of light determine, light का कलर वेवलेंथ से डिटरमाइन होता है। वेवलेंथ क्या होता है, दो कंसेक्यूटिव क्रेस्ट या फिर दो कंसेक्यूटिव ट्रफ्स के बीच का डिस्टेंस जो है वो वेवलेंथ कहलाता है। दो कंसेक्यूटिव ट्रफ्स या फिर दो कंसेक्यूटिव ये क्रेस्ट और इस क्रेस्ट के बीच का डिस्टेंस, या फिर इस ट्रफ और इस ट्रफ के बीच का डिस्टेंस वेवलेंथ हो गया, या फिर, अ, दो कंप्रेशंस कंसेक्यूटिव कंप्रेशंस के बीच का डिस्टेंस वेवलेंथ होता है, या दो कंसेक्यूटिव, अ, रेडिफेक्शंस के बीच का डिस्टेंस वेवलेंथ होता है। इंटेंसिटी क्या होती है, इंटेंसिटी ऑफ द साउंड, तो इसमें से राइट ऑप्शन तो सी हो ही जाएगा। इंटेंसिटी सपोज कीजिए कि वन मीटर स्क्वायर का एरिया है, वन मीटर स्क्वायर का एरिया है, वन मीटर स्क्वायर, इस पे लाइट एनर्जी आ रही है या साउंड एनर्जी आ रही है, कोई भी एनर्जी आ रही है, तो पर सेकेंड इस वन मीटर स्क्वायर एरिया से जितनी एनर्जी पास करेगी उसी को इंटेंसिटी कहा जाएगा। तो इंटेंसिटी का मतलब होता है energy per unit area per unit time, energy per unit area per unit time को इंटेंसिटी कहा जाएगा।
Next question, with which of the following is the tape of a tape recorder coated. तो टेप रिकॉर्डर पे जो कोटिंग होती है फेरोमैग्नेटिक पाउडर का, फेरोमैग्नेटिक मटेरियल की कोटिंग होती है, राइट ऑप्शन बी होगा। ब्लू विट्रियोल क्या होता है, ये विट्रियोल के बारे में पूछा जाते रहा है, कई बार आया है बीपीएससी एग्जाम में। ये ब्लू विट्रियोल क्या है, C U S O four copper sulphate dihydrate है, यहाँ पे S two O, two S two O है, ये ब्लू विट्रियोल का फॉर्मूला है, इसे भी याद रखें, पूछा जा सकता है। Next question, Amir Khusro was disciple of which Sufi sant. Amir Khusro जो है वो निजामुद्दीन औलिया के डिसिपल यानी शिष्य थे, और निजामुद्दीन औलिया जो है वो बाबा फरीद के डिसिपल थे यानी शिष्य थे। सो राइट ऑप्शन यहाँ पे ए हो जाएगा। Next question, match the following. Bhilma fifth, Bhilma fifth जो है कहाँ के रूलर थे? तो विल्मा फिफ्थ जो है यादव डायनेस्टी, देव देवगिरी के यादव डायनेस्टी के रूलर थे। तो वन का सी हो जाएगा, ज्यों ही वन का सी हो जाएगा, यहाँ पे देख लीजिए, इसमें वन का बी है ख़त्म, इसमें वन का डी है ख़त्म, इसमें वन का ए है ख़त्म, इसलिए सिर्फ एक जान गए तो सब मैच कर गया यहाँ से। तो वन का सी इसी में है, सी में है, सो राइट ऑप्शन यहाँ पे सी होगा। वैसे और मैच कर लेते हैं, सेकंड, सेकंड का ए है, मतलब विष्णुवर्धन जो है, विष्णुवर्धन होयसल के रूलर थे। आ, ये होयसल कहाँ पे है? आ, आज के जो कर्नाटक है वहीं पे हुआ करता था। तो टू का ए हो जाएगा। यशो विग्रह, यशो विग्रह जो है वो गढ़वाल ऑफ कनौज, गढ़वाल ऑफ कनौज के ये से रिलेटेड है ये आ, यशो विग्रह, तो थ्री का बी हो जाएगा यहाँ पे। रुद्रदेवा जो है आ, वारंगल के काकतिया रूलर से इनका संबंध है, काकतिया डायनेस्टी के रूलर रहे हैं, तो ये फोर का डी हो जाएगा यहाँ पे। तो वन का सी, टू का ए, थ्री का बी एंड फोर का डी, राइट ऑप्शन सी है। Next question, who constructed a vihara at Sompur. तो पाल वंश के जो रूलर रहे हैं धर्मपाल, उन्होंने कंस्ट्रक्ट करवाया था एक बिहार सोमपुर में, विक्रमशिला बिहार, पहाड़पुर यानी सोमपुर में विक्रमशिला महाविहार को कंस्ट्रक्ट इन्होंने करवाया था धर्मपाल ने। सो राइट ऑप्शन यहाँ पे बी होगा। Next, battle of Kheda was fought between. तो बैटल ऑफ खेड़ा जो है वो संभाजी के बेटे साहू और शिवाजी सेकेंड की मदर ताराबाई के बीच में ये आ, वार हुआ था, ये लड़ाई हुई थी। तो ताराबाई एंड शिवाजी सेकेंड नहीं, Tarabai and Shahu, right option D हो जाएगा। और 1707 में, 1707 में आ, साहू ने ताराबाई को हरा दिया था 1707 में।
और इन दोनों के बीच में 1731 में, 1731 में एक ट्रीटी साइन हुई थी, पीस ट्रीटी साइन हुई थी, जिनको, अ, ट्रीटी ऑफ वारना कहा गया। Next question, who built tomb of Jahangir in Lahore? तो जहांगीर की वाइफ, अ, नूर जहां ने, अ, कंस्ट्रक्ट करवाया था, अ, नूर जहां ने। इसमें से कोई ऑप्शन सही नहीं है, राइट ऑप्शन ई होगा, none of the above. Next question, select the wrong pair. Uttarapatha का कैपिटल, अ, स्वर्णगिरी थी, उत्तरापथ का कैपिटल स्वर्णगिरी नहीं, अ, तक्षशिला था। अवंती का कैपिटल क्या उज्जैनी था? तो अवंती का कैपिटल उज्जैनी था, ये सही है। दक्षिणी पथ का कैपिटल क्या तोसली था? दक्षिणापथ का, अ, कैपिटल तोसली नहीं था, अ, सुवर्णगिरी था, तो ये एक्सचेंज है, स्वर्णगिरी था। अ, प्राची का कैपिटल जो है वो पाटलिपुत्रा था, तक्षशिला नहीं था, तो ये भी रॉन्ग है। अ, सिर्फ इसमें से, अ, अ, सेलेक्ट the wrong pair, तो रॉन्ग पेयर तो तीनों ये रॉन्ग ही पेयर हैं, तो इसमें से ई ऑप्शन हो जाएगा मोर देन वन। उत्तरापथ का कैपिटल तक्षशिला था, अवंती का उज्जैनी, दक्षिणापथ का सुवर्णगिरी था और प्राची का पाटलिपुत्रा एंड कलिंग का तोसली था। Next question, which was the first inscription in Sanskrit? तो जूनागढ़ का जो इंस्क्रिप्शन है जो कि, अ, रुद्रदामन से, अ, रुद्रदामन का है, रुद्रदामन का जूनागढ़ जो इंस्क्रिप्शन है वो प्रोज एंड पोएट्री दोनों ही में है, दोनों ही स्टाइल में है, और वो, अ, संस्कृत का, अ, फर्स्ट इंस्क्रिप्शन है, फर्स्ट इंस्क्रिप्शन इन संस्कृत है। सो राइट ऑप्शन यहाँ पे सी होगा। Next question, who was not included in the nine gems of Chandragupta second? तो वरुचि थे, धन्वंतरी भी थे और शंकु भी थे, लेकिन राजशेखर नहीं थे। राजशेखर जो थे, अ, गुर्जर किंग महिपाल के कोर्ट में रहा करते थे। सो राइट ऑप्शन यहाँ पे, अ, who was not included, right option D हो जाएगा। जो, अ, नाइन जेम्स जो थे उनमें से थे, अ, कालिदास, अमर सिंह, शंकु, धन्वंतरी, क्षपणक, बेताल, भट्ट, वरुचि, अ, घटकपन, बराहमिहिर, ये लोग थे नाइन जेम्स चंद्रगुप्ता सेकेंड के कोर्ट में। Next question, which Buddhist text deals with the rules and regulation for monks and nuns? तो सुत्ता पिटक की यदि बात करें, सुत्त पिटक की, तो सुत्त पिटक में, आ, जो भगवान बुद्ध हैं उनकी शिक्षाएँ दी गई हैं, उन्हीं का, उनके शिक्षाओं का कलेक्शन है किसमें, सुत्त पिटक में। और विनय पिटक की यदि बात करें तो विनय पिटक में, आ, संघ या बौद्ध मठों में रहने वाले लोगों के लिए नियमों का संग्रह इसमें दिया गया है। तो इसी में जो है रूल्स एंड रेगुलेशंस दिए गए हैं किसमें, विनय पिटक में। सो राइट ऑप्शन यहाँ पे बी होगा। अभिधम्म पिटक में क्या दिया गया है, अभिधम्म पिटक में जो है वो बौद्ध दर्शन से जुड़े विषय दिए गए हैं, बौद्ध दर्शन से जुड़े सब्जेक्ट्स इसमें है इंक्लूडेड अभिधम्म पिटक में। आ, महावत्सु क्या है, महावत्सु जो है ये हीनयान के प्रिंसिपल को, आ, प्रेजेंट करता है महावस्तु।
Next question, who was the chief officer for the war and peace in Harshavardhana reign? तो हर्षवर्धन के शासनकाल में जो वार एंड पीस के सुप्रीम मिनिस्टर हुआ करते थे वो अवंती कहलाते थे, अवंती। तो यहाँ पे राइट ऑप्शन ए हो जाएगा। और कमांडेंट ऑफ कैवेलरी जो थे उनका नाम था कुंतला, वो कुंतला कहलाते थे। कुंतला जो थे क्या थे ये? Commandant of cavalry. Commandant of cavalry का मतलब क्या हुआ कि घुड़सवार सेना का सेनापति जो होता था वो कहलाता था क्या? कुंतला कहलाता था। उसके बाद में एलिफेंट कमांडेंट के, एलिफेंट, एलिफेंट फोर्सेस के कमांडेंट को स्कंद गुप्ता कहा जाता था। और रिकॉर्ड्स को रखने वाले लोगों को, कीपर ऑफ रिकॉर्ड्स को कहा जाता था Ishwar Gupta, Ishwar Gupta. Next question, match the following. Vasudev जो है कण्वा डायनेस्टी के फाउंडर थे, वासुदेव कण्वा डायनेस्टी के फाउंडर, तो वन का डी हो जाएगा। नान्यदेव जो है वो कर्नाट डायनेस्टी के फाउंडर थे, टू का बी हो जाएगा। विद्यापति किनके कोर्ट में रहा करते थे? विद्यापति जो है वो दरभंगा राज शिव सिंह के पुरोहित थे, दरभंगा राज शिव सिंह के पुरोहित थे विद्यापति, तो थ्री का ए हो जाएगा। रिपुंजय, रिपुंजय जो है ये थे बृहदर्थ डायनेस्टी के अंतिम रूलर थे ये रिपुंजय, तो फोर का सी हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन इसमें से सही आ रहा है? वन का डी, टू का बी, थ्री का ए एंड फोर का सी, राइट ऑप्शन डी होगा। Next question, who said Chandragupta Maurya as Sandrocottus? तो यूनानी राइटर जो हैं वो जस्टिन ने कहा था, राइट ऑप्शन सी है। Next question, Mahavir Swami gave his first sermon to, तो राजगीर के पास में मेघ कुमार को सबसे पहली शिक्षा उन्होंने दिया था। सो राइट ऑप्शन पहला उपदेश, राइट ऑप्शन इसमें से ए हो जाएगा। जमाली उनके सन इन लॉ भी थे और उनके फर्स्ट डिसिबल भी थे। तो और चंदना जो है फर्स्ट फीमेल डिसिबल थी महावीर की। Next question, which of the following region was related to Nonia revolt? तो सोरा उत्पादन करने वाली यानी साल्ट पीटर प्रोड्यूसर जो एक कास्ट हुआ करती थी नोनिया, उन्होंने हाजीपुर, तिरहुत, पूर्णिया एंड सारण इन जगहों पे रिवोल्ट किया था, इन जगहों पे रिवोल्ट किया था। सो राइट ऑप्शन यहाँ पे ई हो जाएगा, more than one. Next question, who was the editor of Bihar Herald? तो बिहार हेराल्ड के एडिटर थे Guru Prasad Sen. Guru Prasad Sen right option B होगा। महेश नारायण, सच्चिदानंद सिन्हा एंड नंद किशोर लाल, इन तीनों ने मिल करके नाइनटीन एटीन नाइन्टी फोर में बिहार टाइम्स को शुरू किया था, बिहार टाइम्स को, और बिहार टाइम्स के एडिटर महेश नारायण बने थे। Next question, who among the following had filed a defamation case against Valentine Chirol the author of Indian Unrest? Bal Gangadhar Tilak ने, राइट ऑप्शन बी होगा। Next question, in which year the publication of Indian Opinion newspaper was started by Gandhi ji in South Africa? 1903 में उन्होंने स्टार्ट किया था, राइट ऑप्शन सी। और 1904 में उन्होंने फोनिक्स आश्रम को स्टेब्लिश किया था। गांधी जी साउथ अफ्रीका गए कब थे? 1893 में गए थे। आए कब? 9 जनवरी 1915 में आए थे, 1915 को आए थे। और उन्हीं के याद में हाल ही में भारतीय प्रवासी दिवस मनाया गया है इंदौर में। Next question, Gandhi ji was associated with which of the following peasant movement? तो चंपारण सत्याग्रह से एसोसिएटेड थे, खेड़ा रिबेलियन से भी एसोसिएटेड थे, तेभाग तेभागा मूवमेंट, तेभागा मूवमेंट से वो एसोसिएटेड नहीं थे और नहीं बारदोली सत्याग्रह से। तो दो हो गया, राइट ऑप्शन ई हो जाएगा more than one. Tebhaga movement कहाँ पे हुआ था? 1946 में आ, बंगाल में हुआ था। यह एक आ, किसान आंदोलन था, पीजेंट मूवमेंट था, 1946 में बंगाल में हुआ था। और ये आ, टैक्स को कम करने से संबंधित था, ये लगान कम करने से संबंधित था। और बारदोली सत्याग्रह क्यों हुआ था, कब हुआ था? 1928 में आ, गुजरात की प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने आ, लगान को बढ़ा करके 22%, लगान के रेट को बढ़ा करके 22% कर दिया था। और सरदार पटेल को ये बात अच्छी नहीं लगी, तो सरदार पटेल के नेतृत्व में, उनके लीडरशिप में एक पीजेंट मूवमेंट हुआ और उसका इफेक्ट ये रहा कि अपने डिसीजन को गवर्नमेंट ने विड्रॉ कर लिया और लगान के रेट को 22% से कम करके 6.03% कर दिया था। Next question, during which movement in the freedom struggle the goal of Swaraj in one year was fixed by Gandhi ji? During non cooperation movement, right option will be A. Next question, in which of the following battles it was decided who would not rule India? तो एक एक करके देख लेते हैं। फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत कब हुआ था? ये 1526 में, किनके? बाबर एंड इब्राहिम लोदी के बीच में हुआ था। सेकंड बैटल ऑफ पानीपत कब हुआ था? नवंबर 1556 में हुआ था, हेमू और एंड अकबर के आ, सेना के बीच में हुआ था। और बैटल ऑफ वांडीवास कब हुआ था? बैटल ऑफ वांडीवास जो है 1760 में ब्रिटिश एंड फ्रांसीसी आर्मी के बीच में हुआ था, फ्रेंच आर्मी के बीच में हुआ था ये। और third battle of Panipat, third battle of Panipat जो है 14 जनवरी 1768 को मराठा और अहमद शाह अब्दाली के सेना के बीच में हुआ था। और इस वार में ट्वेंटी एट थाउजेंड मराठा मारे गए थे। और इस हार से आहत होकर पेशवा कुछ ही दिन तक जीवित रहे। और इस वार ने मराठों के अखिल भारतीय जो एम्पायर बनाने के लिए वो सोच रहे थे, पूरे इंडिया को मिलाकर के एक एम्पायर बनाने की सोच रहे थे, उनका स्वप्न, उनका सपना, उनका ड्रीम चकनाचूर कर दिया था। इसलिए यह डिसाइड हो गया था कि कौन अब इंडिया पे रूल नहीं करेगा, तो मराठा लोग अब इंडिया पर रूल नहीं कर पाएंगे, ये डिसाइड हो गया था इसमें थर्ड बैटल ऑफ पानीपत में। राइट ऑप्शन डी होगा। Next question, in which year the Mughal emperor impose jizya tax on the East India Company. तो औरंगजेब ने 1680 में ईस्ट इंडिया कंपनी पे जजिया टैक्स इम्पोज किया था। राइट ऑप्शन सी हुआ, सी होगा। बदले में उन्हें अलाउ किया था कंपनी को ड्यूटी फ्री ट्रेड करने के लिए, एक्सेप्ट सूरत, सूरत को छोड़ करके बाकी जगहों पे उन्होंने अलाउ कर दिया था ड्यूटी फ्री ट्रेड करने के लिए। Next question, which one of the following decision was taken by Warren Hastings after the abolition of dyarchy. तो डायआर्की को एबोलिश किया था कब वारेन हेस्टिंग्स ने? सेवनटीन सेवन, सेवनटीन सेवेंटी टू में, सेवनटीन सेवेंटी टू में डायआर्की को उन्होंने एबोलिश कर दिया था। तो उसके एबोलिश करने के बाद में Naib Diwan of Bengal, Bihar and Orissa was relieved, relieved, ये सही है statement. Board of revenue of Murshidabad and Patna were abolished, ये भी सही है। A board of revenue was established in Calcutta, ये भी सही है। The post of native collectors was retained, नहीं, नेटिव कलेक्टर के पोस्ट को हटा दिया गया था और ये पोस्ट दिए, दे दिया गया था ब्रिटिशर्स को। सो ये जो है फोर तो गलत है, तो फोर जो ही गलत होता है, सी गलत हो गया, बी गलत हो गया, डी गलत हो गया, वन टू थ्री सही है, राइट ऑप्शन ए होगा। Next question, which of the following rebellion is also called the name of Fakir rebellion. तो सन्यासी रिबेलियन को फ़कीर रिबेलियन भी कहा जाता है, राइट ऑप्शन डी होगा। ये कब हुआ था? 1770 में हुआ था। ये रिबेलियन हुआ क्यों था? सन्यासी रिबेलियन इसलिए हुआ था कि जो पिलग्रिम्स थे, यानी जो सन्यासी लोग थे, अब उनको पिलग्रिमेज प्लेसेस पे जाने से रोक दिया गया था। और इसमें, इस रिवोल्ट में दोनों ही रिलीजन को फॉलो करने वाले लोगों का पार्टिसिपेशन था, हिंदूज भी थे और मुस्लिम्स भी थे। और इसमें जो, जो लीडर्स थे इसमें मजनूम शाह, चिराग अली, मूसा शाह, भवानी पाठक एंड देवी चौधरानी, ये लोग जो थे उनके इसके लीडर्स थे, main leaders.
और ये मोमोरिया रिबेल, रिवोल्ट कहाँ पे हुआ था? रिबेल कहाँ पे हुआ था? ये हुआ था आसाम में, आसाम के अहोम किंगडम में हुआ था। यह एक सत्ता का संघर्ष था। और चेर रिबेलियन, चेर रिबेलियन कहाँ हुआ था? झारखंड के पलामू रीजन में चेर रिबेलियन हुआ था। ये 1800 टू 1802 के बीच में, 1800 से 1802 के बीच में हुआ था ये चेर रिबेलियन। कहाँ? झारखंड के पलामू रीजन में। क्यों हुआ था? झारखंड के पलामू जिले में जो, जो लोकल जो राजा एवं कंपनी के द्वारा, स्थानीय जो राजा थे और कंपनी के द्वारा जब जागीरदारों यानी चेरों से ज़मीन छीनी जाने लगी तो वहाँ के ज़मींदारों ने राजा तथा कंपनी के विरुद्ध विद्रोह कर दिया था। और इनके लीडर कौन थे? एक ज़मींदार हुआ करते थे भूषण सिंह, वहीं उनके लीडर हुआ करते थे। ये बघेरा रिबेलियन कहाँ पे हुआ था? बघेरा रिबेलियन जो है एटीन एटीन, अट्ठारह सौ अट्ठारह में, एटीन एटीन में बड़ौदा के रीजन में हुआ था। ये लगान से रिलेटेड रिबेलियन था। लगान काफ़ी ज़्यादा बढ़ा दिया गया था, उसके अगेंस्ट ये रिबेलियन हुआ था। Next question, with whose help did Gopal Krishna Gokhale establish the Servant of India Society? तो the Servant of India Society की को इस्टेब्लिश किया गया था 1905 में। किसने इस्टेब्लिश किया था? गोपाल कृष्ण गोखले ने, एम जी रानाडे के हेल्प से। एम जी रानाडे के हेल्प से गोपाल कृष्ण गोखले ने 1905 में इस्टेब्लिश किया था। राइट ऑप्शन सी होगा। पर्पस क्या था? आ, जो मिशनरियाँ थी, राष्ट्रीय मिशनरियों को देश की सेवा के लिए प्रशिक्षित करना, देश सेवा के कार्य को संवैधानिक तरीके से संपन्न करने के लिए प्रोत्साहित करना तथा लोगों को स्वार्थ रहित होकर धार्मिक भावना के साथ कार्य करने के लिए तैयार करना, मेन पर्पस था इसका। Next question, who was the author of the book the philosophy of Bomb? तो फिलोसफी ऑफ बम चंद्रशेखर आज़ाद के रिक्वेस्ट पे भगवती चरण बोहरा ने लिखा था। भगवती चरण बोहरा ने। राइट ऑप्शन डी होगा। इसमें था क्या इस, इस बुक में? इसमें जो भी क्रांतिकारी थे आ, उनके द्वारा जो स्टेटमेंट्स दिए गए थे या उनसे रिलेटेड जो भी डॉक्यूमेंट्स थे आ, उसको इसमें शामिल किया गया था, ताकि उनके विचारधारा से लोगों को अवगत कराया जा सके, मतलब लोग जान पाएँ। Next question, cartage system under which the captain of Indian ships had to take a licence और pass, which European was the first to use this system? तो पोर्तुगीज सबसे पहले यूज किया करते थे। इसमें होता क्या था इस कार्टेज सिस्टम में, जो भी इंडियन शिप्स के कैप्टन हुआ करते थे उनको एक गोवा के वायसराय से एक लाइसेंस लेना होता था, और लाइसेंस ले लेने के बाद में पुर्तगीज उनके शिप्स पे अटैक नहीं करते थे, यानी इंडियन शिप पे अटैक नहीं करते थे। तो पोर्तुगीज से सुरक्षा के लिए वो अटैक नहीं करें, इसके लिए एक पास लेना पड़ता था। ये था कार्टेज सिस्टम में। सो राइट ऑप्शन यहाँ पे बी हो जाएगा।
Next question, choose the false one among the following as the reason for the decline of the Mughal Empire. तो मुगल एम्पायर के डिक्लाइन के जो कॉजेज थे वो थे वार ऑफ सक्सेशन, ये भी सही है। ऑटोक्रेटिक रूलर, ये भी सही है। औरंगजेब्स अनसक्सेसफुल डेक्कन पॉलिसी, ये भी सही है। एडवेंट ऑफ यूरोपियन पावर, ये भी सही है। सो इसमें से ई हो जाएगा more than one, right option E हो जाएगा more than one. Next question, match list one with list two. Pagalpanthi rebellion, Pagalpanthi rebellion जो है वो 1825 टू 50 के बीच में हुआ था, तो एक का वन हो जाएगा। इसके लीडर कौन-कौन थे? इसके लीडर जो है करम शाह और उनके बेटे टीपू थे। ये लीड, ये रिबेलियन हुआ क्यों था? जमींदारों और साहूकारों के अगेंस्ट हुआ था ये। फराजी रिवोल्ट, फराजी रिवोल्ट जो है एक इस्लाम धर्म में सुधार से संबंधित ये एक रिवोल्ट था और इसके लीडर थे हाजी शरीयतुल्लाह। ये बंगाल में हुआ था, इसके लीडर हाजी शरीयतुल्लाह थे। कब हुआ था ये? ये हुआ था 1830 टू 57 के बीच में, अट्ठारह सौ अड़तीस से सत्तावन के बीच में, 1838 टू 57, तो 2 का ए हो जाएगा। मोपला रिबेलियन, मोपला रिबेलियन जो है केरल के मालाबार कोस्ट के आसपास में हुआ था ये। तो ये कब हुआ था? ये हुआ था 1834 टू 54, अठारह सौ चौंतीस से अठारह सौ चौवन के बीच में, 1834 से 1854 के बीच में हुआ था। तो इसका हो जाएगा आपको 3 का डी हो जाएगा। संथाल रिबेलियन कहाँ हुआ था? साल्थियन संथाल रिबेलियन, रिबेलियन जो हुआ था ये भागलपुर और राजमहल के जो पहाड़ियाँ हैं उसके आसपास के क्षेत्र जिनको दामन ए कोह कहा जाता था, ये 1855 टू 56 में हुआ था। तो यहाँ से हो जाएगा 4 का सी हो जाएगा। और इसके लीडर्स थे 4 ब्रदर्स, सिद्धू, कान्हू, चांद और भैरव। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा? 1 का बी, 2 का ए, 3 का डी एंड 4 का सी, राइट ऑप्शन ए होगा। Next question, which of the following historians interpreted the nature of the revolt of 1857 as a soldiers mutiny? तो उसमें शामिल हैं sir John Seeley, James Outram भी और एडवर्ड थॉम्पसन। ये, ये लोग शामिल हैं। ये लोग कहते हैं कि ये जस्ट सोल्जर्स म्यूटिनी था, लेकिन बेंजामिन डिजराइली का, डिजराइली ऐसा नहीं मानते हैं। इनका मानना था कि ये, अ, प्रथम स्वतंत्रता संघर्ष था, यानी, अ, फर्स्ट वार ऑफ इंडिपेंडेंस था ये। सो इसमें से 1 2 3 सही हो जाएगा, right option C.
Next question, untouchability is a black spot among the Hindus. As long as untouchability exist in the society, it is shameful not only for the entire Hindu caste but for the whole country. Whose statement is this? तो ये महात्मा गांधी का स्टेटमेंट है, राइट ऑप्शन सी होगा। Next question, during which movement during the British rule more than two dozen people were killed by the police firing at one place in Bihar? तो वो था सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट जब चल रहा था उसी दौरान मुंगेर के तारापुर में फिफ्टींथ फरवरी 1932 को आ, थाने पे तिरंगा फहराने गए चौंतीस लोगों, थर्टी फोर लोगों की जानें चली गई थी। इसमें से थर्टीन लोगों को ही पहचाना जा सका। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने अपने मन की बात में इस घटना का जिक्र किया था, किए थे प्रधानमंत्री। Next question, the period of Chero rebellion in Bihar was, तो 1800 टू 1802 था, 1800 टू 1802 राइट ऑप्शन ए होगा। किस रीजन में हुआ था? झारखंड के पलामू रीजन में हुआ था। इसके लीडर कौन थे? भूषण सिंह थे इसके लीडर। क्यों हुआ था? क्योंकि पलामू रीजन में रहने वाले जो, जो रूलर थे और कंपनी जो थी वहाँ के जागीरदारों या यूँ कहें कि चेरों के ज़मीन को छीने छीनने लगी, तो इससे परेशान होकर के चेरों ने वहाँ पे रिवोल्ट करना शुरू कर दिया। कब? 1800 टू 1802 के बीच में। Next question, when was the Swaraj Dal form in Bihar? तो फरवरी 1923 में बना था, राइट ऑप्शन बी होगा। मिस्टर नारायण प्रसाद जो है इसके फर्स्ट प्रेसिडेंट थे एंड अब्दुल बारी इसके फर्स्ट सेक्रेटरी थे। इसकी फर्स्ट मीटिंग हुई सेकेंड जून 1923 को पटना में। Next question, who among the following was the most prominent leader of the peasant movement? तो कार्यानंद शर्मा भी पीजेंट मूवमेंट से संबंधित रहे, स्वामी विद्यानंद भी और राहुल, राहुल संकृत्यानंद भी, लेकिन सबसे जो फेमस रहे लीडर वो रहे स्वामी सहजानंद सरस्वती। स्वामी सहजानंद सरस्वती, इन्होंने ही किसान सभा को इस्टेब्लिश किया था फोर्थ मार्च 1928 को, और 1929 में ये सोनपुर जब मेला चल रहा था उसी दौरान इन्होंने प्रोविंशियल किसान सभा को इस्टेब्लिश किया था। और स्वामी सहजानंद सरस्वती को प्रेसिडेंट बनाया गया था ऑल इंडिया किसान सभा जो बना था 1936 में। Next question, who establish the women's charkha committee? तो चरखा कमेटी को इस्टेब्लिश की थी जो ये जयप्रकाश नारायण की wife Prabhavati Devi to promote स्वदेशी, स्वदेशी को प्रमोट करने के लिए, तो प्रभावती देवी होगा, राइट ऑप्शन सी होगा। तो फ्रेंड्स ये रहा पटना के इम्तिहान इंस्टीट्यूट के टेस्ट फोर के इंग्लिश मीडियम के क्वेश्चंस का डिस्कशन। आप बने रहिए इस चैनल के साथ, मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thank you very much.